Hello guys, good morning to all. My name is Shivam Tyagi. Welcome to Study Funda. So here is the complete newspaper analysis of the Hindu of 19th August 2020. Let's start the session. Our first news is regarding, ये मैं आपको पहले बता चुका था, आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला ही आ गया इस चीज़ पे कि ऑडिट करने की ज़रूरत नहीं है। जो पीएम केयर्स फंड बनाया गया था, जो आपके, आपको पता है जो कोविड के टाइम पे जो पीएम ने केयर्स फंड बनाया था उस पर ऑडिट की ज़रूरत नहीं है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला था। आपको पता है इस पर बहुत लोग आरटीआई डाल रहे थे। तो पीएम केयर्स फंड आपको ध्यान रखना है क्या है, एक चैरिटेबल ऑर्गेनाइज, चैरिटेबल ट्रस्ट है। बस एक चीज़ तो सबसे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, एक चैरिटेबल ट्रस्ट है जो यहाँ लिखा हुआ है, चैरिटेबल ट्रस्ट है। इसके फंड्स जो है वो वॉलेंट्री दिए जाते हैं, किसी से ज़बरदस्ती नहीं करी जाती, अपने आप कोई भी स्वेच्छा से दे सकता है। और ट्रांसफ़र जो है उसमें जो पैसा जाएगा वो एनडीआरएफ में नहीं जाएगा। तो एनडीआरएफ क्या है, नेशनल डिजास्टर, अ, जो हमारा रिस्पॉन्स फंड है, नेशनल डिजास्टर जो रिस्पॉन्स फंड है उसमें इसका पैसा नहीं जाएगा। फिर donor can also contribute, donor चाहे तो इसमें अलग से पैसा डाल सकते हैं एनडीआरएफ में, लेकिन जो पीएम केयर्स का पैसा है वो एनडीआरएफ में नहीं जाएगा। इसमें कैग का ऑडिट नहीं होगा, पीएम केयर्स फंड में कैग का ऑडिट नहीं होगा। और क्या कहते हैं, no reason to lay down minimum standard, ये सब आपको जानने का नहीं है, बस आपको ये जानना है चैरिटेबल ट्रस्ट है, इस पर कैग ऑडिट नहीं करेगी। ये, आ, इनकम टैक्स एक्ट के अंदर रखा गया है, तो ये 100% इसका पैसा जो है वो 100% टैक्स फ्री है, इसका पीएम केयर्स का फंड। तो अब मैं थोड़ा बताता हूँ एनडीआरएफ के बारे में। जो नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड है, ये एक गवर्नमेंट की, अ, ऑर्गेनाइजेशन समझ सकते हैं, गवर्नमेंट फंड है। इसे रखा गया पब्लिक अकाउंट में, पब्लिक अकाउंट में रखा गया। आपने पढ़े होंगे दो तरीके के अकाउंट होते हैं आपके, एक तो क्या कहते हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ अकाउंट, एक पब्लिक अकाउंट। तो पब्लिक अकाउंट में, अ, पार्लियामेंट के अप्रूवल की जरूरत नहीं होती, कभी भी सरकार को पैसा चाहिए होगा तो अपने आप एग्जीक्यूटिव एक्शन से पैसा निकाल सकती है। इसमें पार्लियामेंट अप्रूवल की जरूरत नहीं होती पब्लिक अकाउंट में। डायरेक्ट जब भी, अ, इसको, अ, पीएम को या किसी को भी पार्लियामेंट में किसी को पैसे की जरूरत होगी तो एग्जीक्यूटिव एक्शन से पैसा निकाल सकती है, अ, अंडर एनडीआरएफ। एक चीज ये याद रखनी है, ये पीएम केयर्स मैंने आपको बता दिया, चैरिटेबल ट्रस्ट है। इसमें एक और ऑर्गेनाइजेशन का जिक्र हुआ था वो और देखिए दोनों सेम ही न्यूज थी। इसमें था पीएम नेशनल रिलीफ फंड। ये क्या चीज है? तो पीएम नेशनल रिलीफ फंड ये बनी थी 1948 में, इसे बनाया था जवाहरलाल नेहरू ने, इसे बनाया था। ये भी पीएम नेशनल रिलीफ फंड जो है ये भी एक चैरिटेबल ट्रस्ट है, चैरिटेबल ट्रस्ट ये इसे 1948 में बनाया था जवाहरलाल नेहरू द्वारा, अ, ताकि जो रेफ्यूजी आ रहे थे पाकिस्तान से, डिस्प्लेस्ड पर्सन जो हो रहे थे, उनको मदद की जा सके। तो आप याद रखेंगे पीएम नेशनल रिलीफ फंड भी है, वो किसने बनाया था? जवाहरलाल नेहरू ने बनाया था, 1948 में बनाया था। वो भी एक चैरिटेबल ट्रस्ट है। तो चैरिटेबल ट्रस्ट है तो सेम काम होगा, उसको कैग ऑडिट नहीं करेगी। अच्छा, इनको कैग ऑडिट नहीं करेगा तो ऑडिट करेगा कौन? तो ऑडिट करेगा Delhi based chartered accountant SARC। ये कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है एसएआरसी, ये इन्हें ऑडिट करेगी पीएम केयर्स को और इसको prime minister national relief fund को।
इसमें एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आता है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, वो अलग से पूछा जाता है, इसमें नहीं पूछेगा। इसमें एक सीएसआर वाला कॉन्सेप्ट है, जैसे अगर कोई कंपनी सीएसआर के तहत, सीएसआर होता है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सीएसआर के तहत मतलब अगर कोई कंपनी इनमें पैसा डालती है तो उसका सीएसआर मान लिया जाएगा कि हाँ उसका सीएसआर कंप्लीट हो गया। तो सीएसआर क्या होता है, अगर कोई कंपनी पिछले तीन साल में पाँच करोड़ का प्रॉफिट कमाती है, अगर कोई कंपनी पिछले तीन साल में पाँच करोड़ का प्रॉफिट कमाती है तो उसे प्रॉफिट का थ्री, प्रॉफिट का टू परसेंट, टू परसेंट ऐसे कामों में देना पड़ेगा, सोशलों का, सोशल काम में, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बोलते हैं उसे। सोशल काम मतलब किसी भी ट्रस्ट को दे सकती है, गवर्नमेंट की किसी भी संस्था को दे सकती है, ताकि कोई भी सोशल काम करा जा सके, जैसे एजुकेशन के फील्ड में, हेल्थ के फील्ड में, कैसा भी सोशल काम हो सके। जो भी कंपनी पाँच करोड़ से ज़्यादा तीन साल में प्रॉफिट करती है, इन थ्री इयर्स पाँच करोड़ से ज़्यादा प्रॉफिट करती है in three years, in three financial years, उसे अपना दो percent of profit as a donate करना पड़ेगा, ये मैंडेटरी है। तो अगर कोई कंपनी इनके इसमें पीएम केयर्स में या इस वाले में पैसा डालती है तो उसका सीएसआर कंप्लीट माना जाएगा कि हाँ उसने सीएसआर अपना पूरा कर दिया है। तो आप ये मत ध्यान रखिए इतना डिटेल में, बस आप ये ध्यान रखिएगा सीएसआर क्या होता है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अगर कोई भी कंपनी पिछले लास्ट तीन साल में पाँच करोड़ से ज़्यादा प्रॉफिट कमाती है तो उसे अपने प्रॉफिट का दो परसेंट सर, सोशल काम में खर्च करना पड़ेगा, ये मैंडेटरी है। बस इतना ध्यान रखिए और कुछ नहीं। डायरेक्ट पूछा जाएगा तो सीएसआर पूछा जाएगा और ये चीजें अलग पूछी जाएंगी। So the next news is, हाँ, curbs on China FDI hit GM car plant से। तो अभी एक जो आपने सुना होगा जनरल मोटर इंडिया लिमिटेड, तो ये डी ये जो थी यूएस ने डील कर दी थी चाइना के साथ। तो अभी आपको पता है कि प्रॉब्लम आ रही है चाइना के साथ, हमारे रिलेशन अच्छे नहीं है, तो डील अटक गई है। अब हमें जानना है कि एफडीआई, एफडीआई आपको मैंने बता दिया, ये रखा कि एक तो आपको मैंने बैलेंस ऑफ पेमेंट आपको पहले भी पढ़ा चुका हूँ। बैलेंस ऑफ पेमेंट में होता है एक करंट अकाउंट होता है, कैपिटल अकाउंट होता है। तो एफडीआई जो है वो कैपिटल अकाउंट में, कैपिटल अकाउंट में, ये ध्यान रखिएगा। अगर कभी भी इन्वेस्टमेंट दस परसेंट से ज्यादा होगा तो वो एफडीआई होता है। दस परसेंट से ज्यादा इन्वेस्टमेंट होगा तो एफडीआई, दस परसेंट से कम इन्वेस्टमेंट होगा तो एफपीआई बोलते हैं या एफआईआई बोलते हैं, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट बोलते हैं, या इसी को एफपीआई बोलते हैं, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। दस से ज्यादा दस से कम, एक चीज तो ये ध्यान रखनी है। अभी रिसेंटली ये डिसीजन आया था, इंडिया की जितनी नेबरिंग कंट्रीज हैं उन सबसे जितना भी पैसा आएगा थ्रू एफडीआई वो ऑटोमेटिक रूट से नहीं आएगा, वो गवर्नमेंट रूट से आएगा। जो पैसा आता है एफडीआई का दो रूट से आता है, एक तो गवर्नमेंट रूट से आता है, एक ऑटोमेटिक रूट से आता है। ऑटोमेटिक रूट में किसी की परमिशन की जरूरत नहीं होती, गवर्नमेंट रूट में क्या होता है सारी चीजें गवर्नमेंट की परमिशन से होंगी। तो अभी यही प्रॉब्लम हो गई है कि एफडीआई का पैसा वो गवर्नमेंट रूट से आ रहा होगा तो आ ही रहा है, तो इसकी वजह से अभी गवर्नमेंट ने अप्रूवल नहीं दिया इस प्रोजेक्ट का, तो ये प्रोजेक्ट लटक गया। तो मेरे को यहाँ एफडीआई बताना तो मैंने आपको बता दिया। अच्छा, एफडीआई जो है वो हमारा ज़्यादा सेफ मनी होता है, एफआईआई ज़्यादा सेफ मनी नहीं होता है, क्योंकि इसको हम बोलते हैं एफआईआई को कभी-कभी बोल देते हैं एग्जाम में ओवरनाइट मनी।
रातों रात ये पैसा चला जाता है। लेकिन एफडीआई में क्या होता है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होती है, यहाँ के लोगों को जॉब मिलती है, किसी पर्टिकुलर सेक्टर में इसके लिए प्लांट व्लांट लगता है और <clears throat> इसलिए एक दिन में पैसा ही वापस नहीं हो सकता। लेकिन एफआईआई में क्या होता है, रातों रात अगर कोई गलत इन्फॉर्मेशन आ रही तो इन्वेस्टर सारा अपना पैसा निकाल लेते हैं। तो एफआईआई को हम कभी-कभी ओवरनाइट मनी भी बोल देते हैं। So the next news is, हाँ, सुप्रीम कोर्ट ने अप्रूव कर दिया elevation of six advocate as high court जज। अब सुप्रीम कोर्ट ने छह एडवोकेट्स को हाई कोर्ट का जज बना दिया है। तो ये कैसे बनाया है? तो ये बनाया जाता है थ्रू द कोलिजियम। कोलिजियम जरूर ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पिछले साल यूपीएससी के मेंस के पेपर में आ गया था, व्हाट पूरा कोलिजियम पूछ लिया था और एनजेएसी में बता दूँगा दोनों चीज़ क्या है। तो यूपीएससी ने सिविल सर्विस में पूछा था, तो आपसे शायद पूछ ले, फिर भी आप जान लीजिए क्या होता है। <clears throat> कोलिजियम तो जान ही लीजिए क्या होता है। तो कोलिजियम में कुछ नहीं होता, एक सुप्रीम जो हमारे सीजीआई होते हैं और प्लस चार अदर जो जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के, वो डिसाइड करते हैं कि हमें किसको अपॉइंट करना है किसको नहीं करना है। कौन कौन, एक तो सीजीआई जो होंगे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और चार अदर जज सुप्रीम कोर्ट के डिसाइड करते हैं मिलके, ये पाँच लोग, कि किस बंदे को हमें जज बनाना है किसको नहीं बनाना है। बस इतना ध्यान रखिएगा। फिर बनाता कौन है जज सुप्रीम कोर्ट, तो प्रेसिडेंट ही अप्रूवल करता है, लेकिन जो ये बोलेंगे पाँच लोग तो प्रेसिडेंट को वो बात माननी ही पड़ेगी। प्रेसिडेंट अपने मन से नहीं कर सकता, प्रेसिडेंट को अप्रूव करना ही पड़ेगा सीजीआई के चॉइस को, मैंडेटरी है। प्रेसिडेंट मना नहीं कर सकता कि मैं इसको चूज नहीं करूँगा। जो ये पाँच लोग बोलेंगे वो प्रेसिडेंट को मानना पड़ेगा। बस आपको ये चीज ध्यान रखनी है। अभी देखिए क्या हुआ है, द कोलिजियम विच इज, ये मैंने नीचे लिखा था, इसको मैंने जूम करके लिख दिया है। <clears throat> तो chief justice of India Bobde साहब and top four senior most जजेस, जो मैंने यहाँ बताया सीजीआई प्लस फोर लोग, उन्होंने सुप्रीम हाई कोर्ट के जजेस को चूज किया। अब बहुत बार इधर लिखा है बॉर्न द थ्री जजेस केस। अब ये कोलिजियम की बात आई कहाँ से, पहले एक चीज ये बता देता हूँ। तो थ्री जजेस केस है, पहला फर्स्ट जज केस हुआ, फर्स्ट जज केस, तो इसमें यह बोला गया, फर्स्ट जज केस 82 में हुआ था शायद, हाँ 1982 में हुआ था। इसमें यह बोला गया था कि प्रेसिडेंट को, अ, प्रेसिडेंट अपने एसेंस से काम कर सकता है, उसे, अ, सीजीआई की बात सुनने की जरूरत नहीं है। मतलब ये जो मैंडेटरी अप्रूवल चाहिए था इसे मना कर दिया था कि सीजीआई की जो बोलना है वो ना भी चाहे तो प्रेसिडेंट अपने एसेंस से काम कर सकता है। फिर उसके बाद एक हुआ सेकंड जज केस, जब फर्स्ट जज केस हो गया उसके बाद सेकंड जज केस हुआ था, 93 में हुआ था। इसमें ये चीज ऊपर वाला जो डिसीजन था इसको ओवर रूल कर दिया। इसमें बोला कि प्रेसिडेंट अपने मन से काम नहीं करेगा, उसे सीजीआई जो बोलेगा वो चीज माननी ही पड़ेगी, मैंडेटरी है। ये हो गया था। इसके बाद थर्ड जज केस हुआ। थर्ड जज केस में ये चीज निकल के आई, ये कोलिजियम वाली। थर्ड जज केस में आता है कोलिजियम। इसमें बोला गया कि सीजीआई अपने एसेंस से काम नहीं करेगा, सीजीआई को चार लोग और बोलेंगे, सीजीआई प्लस चार लोग जो बोलेंगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को वो चीज माननी पड़ेगी, मैंडेटरी। तो कोलिजियम का कहाँ चीज आया, तो थर्ड जज केस वही यहाँ लिख रहा है, born from the third जज केस। तो मैंने आपको यहाँ तीनों जजेस के केस बता दिए कहाँ से पैदा हुआ है। फिर ये एनजेएसी क्या है, एनजेएसी क्या है, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमेटी। इसे बनाने का बात हो रही थी क्योंकि कोलिजियम सिस्टम में बहुत सारी चीजें लोगों को गलत लग रही थी, क्योंकि ये जज ही अपने आप डिसाइड कर रहे थे, तो इनके पास एक तो एडमिनिस्ट्रेटिव बर्डन हो रहा था, फिर लेक्स ट्रांसपेरेंसी, पता ही नहीं चल रहा था कैसे किसको अपॉइंट कर रहे हैं, क्योंकि इनमें कोई गवर्नमेंट का आदमी था ही नहीं, तो एनजेएसी था वो 99 अमेंडमेंट से बनाया गया था, इसको अब खत्म कर दिया गया है। एनजेएसी में यह था कि जज भी होंगे और क्या कहते हैं लॉ मिनिस्टर भी होगा और दो जूरिस्ट भी होंगे, सब मिलके डिसाइड करेंगे जजों को। लेकिन ये एनजेएसी को सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया कि ये सही नहीं है, ये बेसिक स्ट्रक्चर का हानि हानि कर रहा है, तो ये चीज़ खत्म हो गई। एनजेएसी अब नहीं है। बस आप कोलिजियम ध्यान रखिएगा, कोलिजियम में थर्ड जज केस से बनाए और कितने लोग होते हैं और प्रेसिडेंट मैंडेटरी अप्रूवल देना ही पड़ेगा, बस और कुछ नहीं। So the next news is Bhopal development plan NTCA. तो भोपाल ने अभी डेवलपमेंट प्लान है तो उसको रिव्यू करने की बात कर रहा है, एनटीसीए ऐसा बोल रहा है, तो एनटीसीए जान लेते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट बॉडी है। तो एनटीसीए एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, बस ये ध्यान रखेंगे किस मिनिस्ट्री में आती है, ministry of environment forest climate change में आती है। कौन से एक्ट के थ्रू बनी है, तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। एक ही एक्ट है यार वाइल्ड लाइफ के लिए, ध्यान रखा करिए, वाइल्ड लाइफ के लिए एक ही एक्ट है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, तो इसके थ्रू बनी है। बस आपको ये ध्यान रखना है इसका काम क्या है, for strengthening tiger conservation, tiger conservation का काम करती है। अच्छा आपको पता होगा एक प्रोजेक्ट टाइगर करके, तो प्रोजेक्ट टाइगर भी बता देता हूँ। प्रोजेक्ट टाइगर जो शुरू हुआ है वो 1973 में शुरू हुआ है। ये पहले से, क्या कहते हैं, सेंट्रल सेक्टर स्कीम थी, लेकिन बाद में ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम हो गई। अब कोई पूछे तो प्रोजेक्ट टाइगर कैसा है, तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड का मतलब क्या होता है कि इसको में पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट भी देगी और स्टेट गवर्नमेंट भी देगी। सेंट्रल सेक्टर स्कीम क्या होता है कि सारा पैसा सेंटर की तरफ से आएगा। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम क्या होता है कि दोनों तो पैसा देंगे, सेंटर भी पैसा देगी, स्टेट भी पैसा देगा। तो जो प्रोजेक्ट टाइगर है इसको देख, इसकी देखभाल कौन करता है, तो NTCA. NTCA is a governing body. NTCA जो है वो गवर्न करता है किसको, प्रोजेक्ट टाइगर को। ये भी आप ध्यान रखते हैं, एनटीसीए का एक ये भी काम है। आज का क्वेश्चन ये है कि टाइगर सेंसस कौन करता है बस, और कितने साल में होता है, हाउ मेनी ईयर्स में होता है और कौन करता है। मैं बहुत बार बता चुका हूं अपने लेक्चर्स में, तो प्लीज आंसर दीजिएगा, कौन करता है और कितने सालों बाद करता है। So the next news is, हाँ, cheetah from South Africa reach Mysore zoo. तो अब यहाँ चीते की बात हो गई, वेरी इंपॉर्टेंट एनिमल है। क्यों? क्योंकि ये वर्ल्ड का फास्टेस्ट मैमल है, वर्ल्ड का फास्टेस्ट मैमल। पहला क्वेश्चन तो ये, वर्ल्ड का फास्टेस्ट मैमल, बहुत जीके का स्टैटिक क्वेश्चन हो गया, लेकिन आपको पता होना चाहिए वर्ल्ड का फास्टेस्ट मैमल चीता ही है। फिर इंडिया में चीता खत्म हो गए थे, एकदम एक्सटिंक्ट हो गए थे। कब हो गए थे खत्म? 1952 में चीता एकदम एक्सटिंक्ट हो गए थे इंडिया से। तो गवर्नमेंट को लगा कि इंडिया में भी चीता होने चाहिए, तो उन्होंने बोला कि हमें बाहर के देशों से इंडिया में मंगाने चाहिए। तो अफ्रीका में बहुत सारे चीते पाए जाते हैं, तो हमने डील करी थी अफ्रीका के साथ कि अफ्रीका से हम चीते मंगाएंगे तो कहाँ रखेंगे अपने आप। तो दो सेंचुरी में वो रखने की बात हुई थी, तो इन सेंचुरी का नाम याद रखिएगा, एक तो कूनो सेंचुरी है, एक नौरादेही करके है, नौरादेही। ये दोनों सेंचुरीज का नाम है जहां चीता को रखने की बात हुई थी, बाय री इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो ये दोनों जो है वो एमपी में, बस आप ये ध्यान रखेंगे कहाँ री इंट्रोड्यूस की बात हुई थी, कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इसमें बात हुई थी कि चीता को लाया जाएगा और लाए भी गए हैं। ये दोनों कहाँ पर हैं, ये एमपी में, बस ये चीज ध्यान रखिएगा। इसमें तो जू में लाया गया, जो ये वाली न्यूज है तो अफ्रीकन चीता को ओल्ड मैसूर जू में लाया गया है। तो जू का नाम तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये दोनों जरूर इंपॉर्टेंट है, कून, कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नौरादेही। इसमें री इंट्रोड्यूस किया गया चीता को। अगर कोई पूछ लेता है कि आईयूसीएन स्टेटस क्या है, एशियन एशियन चीता का अगर कोई पूछता है तो वो तो है critically endangered, critically endangered Asian cheetah का पूछता है। लेकिन अगर कोई पूछ ले अफ्रीकन चीता, अफ्रीकन चीता तो वो जो है वो वल्नरेबल है। तो दोनों चीज अलग अलग है, एशियन चीता का अलग है, अफ्रीकन चीता का अलग है। अगर इंडियन, अगर केवल चीता आता है तो इंडिया के पर्सपेक्टिव से होगा तो आपको लिखना पड़ेगा क्रिटिकली इंडेंजर्ड। लेकिन अगर पर्टिकुलर यूपीएससी को क्वेश्चन टफ करना और टारगेट करेगा तो ये ऐसे करेगा, अफ्रीकन चीता होगा तो वल्नरेबल होगा, एशियन चीता होगा तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड होगा। Please remember, very important. So the next news is, हाँ जी एक और चीज़ बताता हूँ, प्रोजेक्ट जैसे टाइगर ऐसी प्रोजेक्ट चीता भी था जो 2009 में शुरू हुआ था, ये और ध्यान रख सकते हैं। जैसे प्रोजेक्ट टाइगर था वैसे प्रोजेक्ट, अ, चीता था, ताकि हम रीइंट्रोड्यूस कर सकें, इसीलिए बनाया गया था। So the next news is Supreme Court to take land on use change of Central Vista. अब ये सेंट्रल विस्टा क्या चीज़ है? तो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है। सेंट्रल विस्टा एक प्रोजेक्ट का नाम है ताकि जो हम नया पार्लियामेंट बना रहे हैं, आपको पता होगा नया पार्लियामेंट बनना है क्योंकि हमारी सीट बढ़ने वाली है अंदर लोकसभा, इसलिए जो नया पार्लियामेंट बनना है तो नया पार्लियामेंट ये सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत बनना है। उस प्रोजेक्ट का नाम है central vista project, new parliament बनाने के लिए। कैसे शेप का बना रहे हैं? तो ट्रायंगुलर शेप का, ट्रायंगुलर शेप का नया पार्लियामेंट बना रहे हैं सेंट्रल विस्टा। इसको चेयर्ड कौन करेगा? तो सीपीडब्ल्यूडी वाले इसको चेयर करते हैं, सेंट्रल पब्लिक वर्क डिवीजन। किस मिनिस्ट्री में आता है? Ministry of housing and urban affairs में। Ministry of housing urban affairs में चेयर कौन करेगा? तो सीपीडब्ल्यूडी। ये इसमें इंफॉर्मेशन कहीं नहीं लिखी होगी यार, बस हाउसिंग का मिनिस्ट्री का नाम है और कुछ नहीं है। ये मैंने आपको बताया, ये इंपॉर्टेंट है बस, और इसमें ये इंपॉर्टेंट नहीं है। So the next news is report 12% rise हो गया इन कैंसर। कैंसर के लोगों में पच्चीस, अ, बारह परसेंट का राइज हो गया है। तो रिपोर्ट का नाम याद रखिएगा, national cancer registry programme report 2020। एक national cancer registry programme report है 2020, इसे बनाया किसने? तो ICMR, Indian council of medical research plus NCDIR, ये होता है national centre for disease informatics and research. तो आप शॉर्ट शॉर्ट में याद रखिएगा आईसीएमआर प्लस एनसीडीआईआर, इन दोनों ने मिलके ये रजिस्ट्री बनाई है फॉर कैंसर। इसमें बोला गया कि 12% राइज हो गया इन कैंसर बर्डन। तो अगर ये तो एक तो आपके एक तो पेपर 1 के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पेपर 2 के लिए एक फैक्चुअल न्यूज़ है। अगर कहीं आप चाहें तो इसको यूज़ कर सकते हैं कि इतना अगर कोई बोल देता है, कोई अगर ऐसे आ जाता है हेल्थ सेक्टर के ऊपर कि इंडिया का हेल्थ की जीडीपी हम इतना खर्च कर रहे हैं जबकि हमारा इतने लोग जो ग्रसित हैं रोगों से, तो आप उसमें यूज़ कर सकते हैं। कोई भी हेल्थ से रिलेटेड होगा तो ये अच्छा फैक्ट है, आप यूज़ कर सकते हैं। कभी कभी रजिस्ट्री पूछ लेता है किसने इंट्रोड्यूस करी, वैसे इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी मैंने आपको बता दी ये न्यूज़ में थी इसलिए। ये भी अगर आप स्टैटिक न्यूज़ याद रख सकते हैं कि कैंसर केसेस जो है 15.6 लाख हो जाएंगे बाय 2025। ये सब स्टैटिक न्यूज़ हैं, शॉर्ट शॉर्ट आप कहीं भी इन्हें यूज़ कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो इंटरव्यू देने जाएंगे उनको इन सब चीज़ों का पता होना चाहिए क्योंकि वो लोग घुमा लेते हैं इंटरव्यू में कि ऐसा हुआ था वैसा हुआ था, थोड़ा सा हमें फैक्ट्स पता होने चाहिए, तो फैक्ट्स के बेसिस पे हम अच्छे आंसर दे पाते हैं वहाँ पे।
So the next news is railway deploy करेगी निंजास फॉर सर्वेलेंस। तो अब रेलवे भी यूएवी अनआर्म्ड व्हीकल्स को सर्वेलेंस के लिए यूज करेगी। तो निंजास कौन सा व्हीकल का नाम है या यूएवी का नाम क्या है? निंजास। तो निंजास को यूज कर रही है रेलवेज भी एज अ ट्रैकिंग के लिए ये यूज करे जाएंगे डिजास्टर साइट्स पे भी फॉर रेस्क्यू एफर्ट्स। तो बस आपको याद रखना है, अब इंडियन रेलवेज भी यूज करेगी ड्रोन्स का, उनका नाम है निंजास, बस और कुछ नहीं। आपसे पूछा जाएगा बस यही पूछा जाएगा और कुछ नहीं पूछा जाएगा। So the next news is, अच्छा ये जो ये क्या कहते हैं जो ड्रोन्स हैं ये अनआर्म्ड व्हीकल्स हैं। अनआर्म्ड व्हीकल्स आपको पता होगा, ये सब मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंदर आते हैं, आपको अगर पता हो तो ministry of civil aviation DGCA वाला जो मैटर है उसमें। So the next news is, हाँ, Beijing slams US over Huawei sanction. तो आपको पता है कि बीजिंग जो मतलब चाइना के, चाइना के लोगों ने अभी यूएस को फिर स्लैम मतलब फटकार लगाई है ऐसा। सॉरी मेरा पेन बंद हो गया यार, एक मिनट। हम्म, बीजिंग ने स्लैम्स करा यूएस ओवर हवाई सैंक्शंस। अरे चल जा, हाथ धोखा ही दे दिया देखिए इसने पूरा। हाँ ठीक है चल गया। Beijing slams US over Huawei sanctions. <laughs> ज़्यादा और पढ़ दिया। तो हवाई जो मोबाइल की कंपनी है वो सबसे पहले फाइव जी लाने वाले थी, तो सबसे पहले इसको बैन जो करा था वो यूएस ने करा था, उसके बाद यूके ने भी बैन कर दिया। तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा इसके लिए, जो आपको बस ध्यान रखना है वो ये ध्यान रखना है कि एक बनाया गया था D ten club for five G, ये कहीं नहीं मिलेगा आपको लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। डी टेन क्या होता है? डेमोक्रेसी, टेन डेमोक्रेटिक कंट्री ने क्लब बनाया था फॉर फाइव जी कि हवाई जो कंपनी है उसको हम अपने आप बैन करेंगे। तो इसमें इंडिया भी है, इंडिया भी है डी टेन में। एक चीज़ ये ध्यान रखेंगे, यूके यूएस सब है। तो D ten club for five G किस लिए बनाया था? ताकि हवाई कंपनी को अपने आप बैन कर सकते हैं। इसमें इंडिया भी है, बस आप ये याद रखेंगे और कुछ नहीं। सो, आज की न्यूज़ कंप्लीट हो गई, इतनी न्यूज़ थी। आज का जो मैंने क्वेश्चन पूछा वो आप मेरे को बताएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ। टाइगर सेंसस कब होता है? <coughs> सॉरी वेरी सॉरी, <coughs> सुबह सोया ठंड लग गई। <coughs> टाइगर सेंसस कब होता है और कितने साल में होता है ये आप मेरे को बताएंगे। और कोई भी दिक्कत है आप कमेंट सेक्शन में लिखेंगे। कल आपका नोटिफिकेशन आ गया तो सबसे पहले आप ये काम करिए कि आज या आज ही आज में जो मतलब जिनको अपने फॉर्म में कोई दिक्कत नहीं लग रही, जिनके कोई सर्टिफिकेट नहीं लगाना है, सर्टिफिकेट जिनके सही है, वो आज ही आज में अपना फॉर्म भर दें, लास्ट डेट का वेट ना करें, क्योंकि पहले जिनको अपने यहाँ मतलब सेंटर अलॉट उन्हीं को होगा, फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस पे होता है। तो सबसे अच्छी बात है कि अभी आप अपना अच्छे से फॉर्म भर लें शांति से। जिनको अपने किसी चीज़ में दिक्कत है तो वो आराम से भर लें, लेकिन जिनको कोई दिक्कत नहीं हो जल्दी से भर लें। एक और बात, सीट जो है केवल 209 है, आपको कल पता ही चल गई होगी। तो आपको अब जितनी मेहनत कर रहे थे मान के चलिए उसकी डबल मेहनत करनी है, डबल मेहनत करनी है, वरना भूल जाइए कि CAPF में आपका हो पाएगा। 209 है और मतलब इस बार लॉकडाउन था आपको पता है, तो मतलब जो लोग तैयारी नहीं कर रहे थे वो लोग भी तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि घर पे कुछ काम था नहीं तो उन्होंने सोचा चलो तैयारी कर देते हैं। फिर बहुत लोगों को जॉब से निकाला गया है तो वो लोग भी तैयारी कर रहे हैं। तो आपका जो कंपटीशन है वो बढ़ने वाला है। प्लीज़ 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 आप मेहनत करिए। 4 मंथ्स आर लेफ्ट, आप CRENT AFFAIRS की टेंशन मत लीजिए, CRENT AFFAIRS तो हम किसी तरह आपके सारे कंप्लीट करा देंगे। आप अपने स्टैटिक पोर्शन पे ध्यान दीजिए। CRENT AFFAIRS तो बस अगर मेरे को फॉलो करेंगे मैं आपको यहीं याद करा दूंगा सब। आप जो लोग मेरे को रेगुलर फॉलो कर रहे होंगे उन्हें तो पता ही चल गया कि इतना याद हो जाता है। और ऐसा नहीं है कि CRENT AFFAIRS मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ, आपका फुल पॉलिटी मैं यहाँ कवर कर दूंगा गारंटीड। थोड़ा बहुत ज्योग्राफी भी कर दूंगा और एनवायरनमेंट तो मैं कर ही देता हूँ। एनवायरनमेंट प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट एलिफेंट, प्रोजेक्ट चीता, सिटीज़, ये सब मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। वियना कन्वेंशन ये सब बता ही चुका हूँ। तो काफ़ी चीज़ तो मैं आपकी यहीं कंप्लीट कर दूंगा। तो मेरे को रेगुलर अगर 15-20 मिनट कोई डेली देता है तो उसके गारंटी मैं नहीं ले सकता कि सारे सवाल करा दूंगा, लेकिन 10 से 15 सवाल की गारंटी ले सकता हूँ कि इतने मैं करा दूंगा। इतने ही क्वेश्चन आपको चाहिए for extra edge. So please like share and subscribe. किसी को कोई भी दिक्कत है कमेंट सेक्शन में लिखेंगे, सब आज आंसर देंगे। बहुत ईजी क्वेश्चन है और सब अपनी सेहत का ध्यान रखेंगे क्योंकि एग्जाम पास आ रहा है, कोई बाहर जाने की जरूरत नहीं है, घर में बैठ के सब पढ़ाई करें। So thank you guys, take care, bye bye.